फ्रेंड्स तो Niyamit Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
तो फ्रेंड्स, सर्दियों का सीज़न चल रहा है और सर्दियों में ताज़ी ताज़ी और हरी हरी मेथी भी आने लगी है और मेथी की सब्ज़ी, पराठा, पूड़ी कई तरीके की हम खाना रेसिपी बनाते हैं और बहुत हेल्थी भी होती है और इसमें जो मेथी हम खाते हैं, हरी तो है साथ में और गर्म भी होती है। तो आज हम बना रहे हैं पराठा। मेथी के पराठे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। सुबह सुबह के नाश्ते में जब हम इसको बनाएँगे, बहुत जल्दी बनते हैं। तो उसके लिए मैंने आटा लिया है गेहूँ का, जिससे कि हम रोटियाँ बनाते हैं नॉर्मल आटा। और हम इसमें डालेंगे लगभग बड़ा चम्मच बेसन। और बेसन हम डाल देते हैं लगभग दो चम्मच। आप चाहें तो इसमें थोड़ा और भी डाल सकते हैं या कम भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा हमारे मेथी के पराठे में। और मेथी को मैंने धोकर साफ़ कर लिया था, अच्छे से बीन लिया था। इसमें जो घास वगैरह होती है उसको निकाल दिया है। और मेथी को मैंने काटा नहीं है, बिल्कुल साबुत ही मेथी डालेंगे। और हम आपको बाद में बताएँगे कि यह मैं साबुत मेथी इसमें क्यों डाली है। तो पहले हम बताते मैंने लिया है गार्लिक, इसको आराम से मैंने कूट लिया था और दो से तीन हरी मिर्च ली हैं, इसको डाल लिया इसमें। और आप चाहें तो इसमें अदरक भी घिसकर डाल सकते हैं। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है मैंने, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च ली है। और हम इसमें लेंगे धनिया पाउडर और एक चम्मच हम लेंगे इसमें जीरा पाउडर मतलब जीरा साबुत। आप चाहें तो जीरा भुना हुआ डाल सकते हैं इसमें। और एक चम्मच नमक लिया है मैंने स्वाद के अनुसार। और थोड़ा सा कम लग रहा था, मैंने और भी डाल दिया इसमें। तो टोटल हमने डेढ़ चम्मच डाला है। और दो पिंच इसमें डालेंगे हींग, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब हम पराठा खाएँगे तो हींग की खुशबू हमें अच्छी लगती है। अगर आपको पसंद हो तो आप भी इसमें डाल सकते हैं। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। आप बिल्कुल ही इस बात को बहुत ही ध्यान से देखिएगा कि पानी हमें बिल्कुल नहीं डालना मेथी में, क्योंकि मेथी खुद ही नम होती है। तो हम जब ज़रूरत पड़ेगी तब हम डालेंगे इसमें पानी। तो देखिए हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और हम आपको बाद में बताएँगे कि ये मेथी जब काट के बनाते हैं तो पराठा में क्या स्वाद आता है और जब हम मेथी को इसी तरीके से डालेंगे तो इसमें क्या अलग से स्वाद आएगा आएगा वो हम आपको बताएँगे आगे वीडियो में। तो फ्रेंड्स, हम आपको पहले बता रहे हैं कि आपको आटा अगर गूंदना नहीं आता है, जिन लोगों को नहीं आता उनके लिए हम ये बात बोल रहे हैं। तो आप इस तरीके से हथेली की मदद से आटा को गूंधिए और फिर से इसको दूसरे हाथ से पलटिए, फिर गूंदिए। तो आपका आटा जितना ही बढ़िया अच्छा सॉफ्ट आटा गूंदेगा उतने ही अच्छे आपका पराठा और पूड़ी बनेंगे, ये गारंटी है हमारी।
अगर आपका आटा अच्छे से नहीं गूंदेगा तो पराठे ना साइड से फट जाते हैं। कुछ लोग बनाते हैं कि पराठा चिकना नहीं आ रहा है, पराठा फूल नहीं रहा है तो यही कारण होता है। अगर आपका आटा अच्छा नहीं गूंदेगा तो आपका रोटी पराठा कतई अच्छा नहीं बनेगा। तो हमने आटा अच्छे से गूंद लिया था, उसको रख दिया हमने लगभग पाँच मिनट के लिए। तो आटा अच्छे से सेट हो गया और इस तरीके से इसके पेड़ा टाइप में इसकी लोई बना लेते हैं। आप लोइयाँ इकट्ठी बना के रख लें तो उतना ही आसान होता है। जब कई लोग साथ में बैठकर नाश्ता करते हैं सुबह तो जल्दी जल्दी में हम लोग नहीं बना पाते हैं। तो आप लोइयाँ बनाकर रख लीजिए और फटाफट पराठे बनाते जाइए, खिलाते जाइए। और आप चाहें तो चाय के साथ में इनको खाइए, चाहे तो रायता के साथ में, चटनी के साथ में, जैसा आपको पसंद हो आप उसके साथ में इनको सर्व करिएगा। तो देखिए इस तरीके से हम इसको बेल रहे हैं। अगर आपको एक से पराठा चाहिए तो आप इसको कई कोई सा ढक्कन हो या प्लेट हो, उससे काट करके आप इसको एक से बना सकते हैं। लेकिन वैसे भी ये गोल पराठा अच्छा सा बिला है। तो इसी तरीके से हम और भी पराठे बनाएँगे। तो हम आपको बताते हैं दूसरा पराठा। तो मैंने इसको बेल लिया था और इसमें घी लगाकर इस तरीके से मैंने स्क्वायर शेप में पराठा बनाएँगे आज हम। तो हम आपको और भी तरीके बताएँगे कि पराठा हम किस तरीके से आपको बता रहे हैं। तो लगभग दो से तीन तरीके हमने आपको पराठा इस तरीके से बताना है। आपको जैसा डिज़ाइन पसंद हो और वैसे आप बनाते हैं तो उसमें अलग अलग थोड़ा सा स्वाद भी बदल जाता है डिज़ाइन के, क्योंकि हम गोल बनाएँगे उसमें कुछ और स्वाद होगा, अगर हम स्क्वायर शेप में बनाएँगे तो और स्वाद होगा, अगर हम तिकोना बनाते हैं उसमें और ज़्यादा स्वाद होगा। तो आपको जैसा पसंद हो, आपकी फैमिली को जैसा पसंद हो, आप उसी तरीके से बनाइए पराठा। और हमने देखो अब तीसरा वाला पराठा भी बनाया, इसको मैंने तिकोना बनाया है इस तरीके से। थोड़ा सा हमने घी लगाया, फिर उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा आटा डाल दिया। इससे पराठे के अंदर जो लेयर बनती है बिल्कुल अलग अलग हो जाती है। जब हम इसको खाएँगे ना तो ये सारे ही जितने पट लगाते हैं इसमें सारे अलग हो जाते हैं। तो बहुत टेस्टी लगता है देखने में, अच्छा तो बहुत ही लगता ही है। जब इन पराठों को कोई खाएगा तो तारीफ़ तो आपकी बहुत करेगा, बिना तारीफ़ के बिल्कुल नहीं रह पाएँगे जो इन पराठों को खाएँगे। तो इसलिए आप इन सर्दियों में ऐसे पराठे ज़रूर बनाइए एक बार और अपने दोस्तों को खिलाइए और अपने बच्चों को, फैमिली को, जो आपके घर पर उनको खिलाइएगा। तो देखिए पराठा मेरे सारे रेडी हो गए हैं और मैंने लिया एक रोटी वाला तवा, सादा तवा लिया है, सभी के घरों पे मिलता है। नॉन स्टिक तवा हर किसी के घर पर होता भी नहीं है। तो रोटी वाले तवे पे हम आपको बताएँगे कि पराठा कैसे बनाते हैं। तो एक तरफ सिक गया है, दूसरी तरफ मैंने इसको पलट दिया है। और जब तक ये नीचे से सिक ना जाए अच्छे से, तब तक आप इसमें बिल्कुल ही ऑयल नहीं लगाए, तभी आपका पराठा और भी अच्छा होगा। तो मैंने इसको फिर पलट दिया है।
जब अच्छे से सिक जाएगा तभी हम इसमें ऑयल लगाएँगे। तो देखिए हमने ऑयल लगाया इसमें। आप चाहें तो इसमें घी देसी घी से बना सकते हैं, वनस्पति घी से बना सकते हैं, लेकिन हम बना रहे हैं इसको देसी घी से। बहुत टेस्टी लगता है और इसका स्वाद भी बढ़ जाता है कई गुना। तो देखिए पराठा हमारा सिक गया है और इसी तरीके से हम आपको एक नई खास तरीका बताएँगे, जो खास तरीका है पराठा। अगर आपका ऑयली हो जाता है तो आप इस तरीके से दूसरा पराठा इसी के ऊपर डालकर और ऊपर से इसको साइड से इस तरीके से करके इसको हटा लीजिए। तो जिसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो इसकी में जो नीचे पराठा उसमें चला गया है और हमारा पराठा बिल्कुल ही अच्छा से जो इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल गया है। और इसी तरीके से मैंने दूसरा पराठा सेक लिया। इसी तरीके से हम तीसरा पराठा भी आपको बताएँगे। तो वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर हो गया, लेकिन इसमें कई तरीके के हमने आपको पराठा, कई तरीके की इसमें चीज़ भी बताई है, बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश भी की है। तो देखिए मैंने दूसरा पराठा है वो उसको भी इसी तरीके से सेका है और पराठे कितने बढ़िया लाल लाल से बन रहे हैं, करारे क्रिस्पी पराठे। तो देखिए बातों बातों में मेरे पराठे भी बन गए हैं और थाली भी रेडी हो गई है। तो गर्मा गर्म पराठा मैंने सर्व किया है रायता और चटनी के साथ में। मैंने दही का रायता लिया, वो कितना सॉफ्टनेस है इसके अंदर, बहुत ही सॉफ्ट है और ऊपर से बहुत क्रिस्पी लग रहा है। भाई हमें तो बहुत मन कर रहा है खाने का, तो हम पे तो रुका ही नहीं जा रहा है। तो फटाफट आपको खिलाते हुए हम भी खाएंगे इसको, क्योंकि हमें मेथी के पराठे बहुत ही ज़्यादा हमारे तो हमारे तो फेवरेट हैं मेथी के पराठे। किस किस के फेवरेट हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेथी मैंने साबुत इसलिए डाली है क्योंकि मेथी को अगर हम काट के डालेंगे तो मेथी के पराठा कड़वे हो जाते हैं, अच्छे नहीं लगते हैं। इसलिए आप कभी भी मेथी के पराठा बनाइए तो साबुत मेथी डालिए, बहुत टेस्टी बनते हैं, उसमें कड़ुआपन बिल्कुल नहीं आता है। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।